नमस्कार दोस्तों, मैं Rajeev Choudhary. केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने देश में चल रहे अलग अलग Coaching Centres के लिए नई गाइडलाइंस जारी की है। नई गाइडलाइंस में बताया गया है कि Coaching Centre 16 वर्ष से कम उम्र के स्टूडेंट को एडमिट नहीं कर सकते। अब स्टूडेंट 12वीं पास करने के बाद ही कोचिंग में एनरोल कर सकेंगे। मंत्रालय ने Coaching Centres पर भ्रामक वादे करने, अच्छे नंबर्स की गारंटी देने पर भी पाबंदी लगा दी है। अब इस आदेश के बाद रुझान भी आने लगे हैं, यानी गली मोहल्ले में चल रहे छोटे मोटे Coaching Centre से जुर्माना वसूला जा रहा है, छापे पड़ रहे हैं या बहुत से बंद करके निकल लिए। यानी पिछले दो तीन दशकों में खड़ा हुआ एक बिजनेस अब सरकार की रडार पर आ गया है। दरअसल ये सब क्यों हुआ, इसके पीछे सरकार की मंशा क्या है, या अब ऐसा करने से कितना नुकसान कोचिंग से गुजारा कर रहे लोगों की आमदनी पर पड़ेगा। सवाल ये भी है कि जब देश में शिक्षा के लिए स्कूल और कॉलेज है तो फिर Coaching Centres की ज़रूरत आज क्यों आन पड़ी? क्यों आज ये Coaching Centre शिक्षा के साथ एक बड़ा उद्योग बन गए जिसमें करोड़ों अरबों का लेन देन है, या कहो शिक्षा तंत्र के अंदर फैक्ट्री की तरह Coaching Centres ने ले लिया है। असल में इसका पूरा किस्सा समझने के लिए थोड़ा अतीत का रुख करना पड़ेगा, क्योंकि यह कोचिंग शब्द यूं ही नहीं जन्मा, इसका अपना एक गहरा इतिहास है। दरअसल ट्यूशन की उत्पत्ति प्राचीन सभ्यताओं में देखी जा सकती है। प्राचीन मिस्र, यूनान, रोम, भारत जैसे समाजों में धनी परिवारों ने अपने बच्चों को शिक्षित करने के लिए ट्यूटर नियुक्त करते थे। उनका मानना था कि उनके बच्चे समाज में संपन्न कुल का हिस्सा है, तो सबके साथ ना पढ़ाकर उनके लिए अलग से शिक्षक नियुक्त किए जाते थे, जिन्हें राजगुरु, कुलगुरु, आचार्य आदि नामों से पुकारा जाता था। ये शिक्षक सामान्य ज्ञान के विषयों के अलावा राज परिवार के बच्चों को राजकाज चलाना अथवा व्यक्तिगत मार्गदर्शन प्रदान किया करते थे। आपने महाभारत में देखा होगा, पितामह भीष्म स्वयं जाकर आचार्य द्रोण को कौरवों और पांडवों की शिक्षा दीक्षा के लिए हायर करते हैं। यानी आचार्य द्रोण का च्यवन ऋषि, कण्व ऋषि आदि की तरह अपना कोई आश्रम या कोई यूनिवर्सिटी नहीं थी। आचार्य द्रोण हस्तिनापुर राज परिवार के ट्यूटर थे। धीरे धीरे समय काल बदला, ट्यूशन पद्धति भी बदली। यानी कोई बढ़ई का काम करता था या लोहार का, कोई सुनार का, तो कोई पत्थर से मूर्तियां बनाता, कोई लकड़ी से, मसलन शिल्प कला को सीखने का दौर चल पड़ा। प्राचीन समय में सबसे अच्छे काम माने जाते थे। जो इन्हें सीख लेता था उसे राजा की सेना या महल में कोई ना कोई काम मिल जाता था। मसलन ऐसे जैसे लड़का आईएएस हो गया हो। अब जहां गुरुकुलों आदि में आध्यात्मिक, सांसारिक या अर्थव्यवस्था से जुड़ा ज्ञान दिया जाता था, वहां यह शिल्प कला मध्ययुगीन काल के दौरान शिक्षुता मॉडल शिक्षण के रूप में उभरा। शिल्पकारों और कुशल पेशेवरों की मांग बढ़ चली, जिन्हें राजमहल में किसी विशेष कंपटीशन के चलते काम नहीं मिल पाता था, वो लोग अलग से अपनी सेंटर खोलकर दूसरों को सिखाने लगे। इससे उनकी आजीविका भी चलने लगी। यानी यह प्रणाली व्यावसायिक शिक्षा का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन गई, जिससे व्यक्ति एक मास्टर के मार्गदर्शन में व्यापार और शिल्प सीख सके।
जैसे जैसे शिक्षा प्रणाली विकसित हुई, अतिरिक्त ज्ञान की सहायता की मांग बढ़ती चली गई। अठारहवीं उन्नीस सदी में अकादमी और Coaching Centre विशिष्ट शिक्षण प्रदान करने वाले संस्थानों के रूप में उभरे। अब इन प्रतिष्ठानों ने गणित, भाषा, विज्ञान व अन्य भाषाओं के जैसे विषयों के अतिरिक्त सहायता चाहने वाले छात्र भी इसमें सेवा लेने लगे। भारत जैसे देश में 19वीं सदी में अंग्रेजी सभ्यता के कारण स्कूल कॉलेज में जातिगत तौर पर शिक्षण संस्थानों में भारतीयों से भेदभाव किया जा रहा था। स्कूल से उपेक्षित और शिक्षा नहीं मिलने पर यह व्यवस्था वैकल्पिक रूप में शुरू हुई, जिसे स्टूडेंट को विषय की जानकारी और अतिरिक्त समझ मिल सके। यानी ट्यूशन शब्द प्रचलन में आ गया था, जिसका अर्थ है अतिरिक्त निर्देशन के लिए भुगतान करके शिक्षा प्राप्त करना। इसमें दो तरह के छात्र थे, एक धनी, दूसरे वो जिनसे कुछ अध्यापक पर्सनली स्नेह करते थे। वो शिक्षण संस्थाओं के बाहर अपने घर आदि में इन्हें अलग से कठिन विषयों पर एक आध घंटा पढ़ा देते थे। दूसरे वो जिनकी अंग्रेजी, हिंदी या गणित ठीक नहीं है, कोई एक विषय कमजोर है, तो अलग से कोचिंग ले लेते थे। अब ये कोचिंग शब्द भी कैसे प्रचलन में आया, इसका भी एक अलग और दिलचस्प इतिहास है। दरअसल कोक्स हंगरी का एक छोटा सा शहर था। पंद्रहवीं शताब्दी की शुरुआत में ये शहर घोड़ों द्वारा खींची जाने वाली पहियों पर हल्की लकड़ी के बाड़े बनाने का काम किया जाता था। यह हल्की लकड़ी का घेरा अत्याधुनिक था, उस समय उपलब्ध किसी भी चीज़ की तुलना में बहुत तेज भी था, इसीलिए लोकप्रिय हो गया। बाद में अगली शताब्दी में पूरे यूरोप में फैल गया और इसे कोक्सी कहा जाने लगा, यानी कोक्स शहर से बनता था तो लोग इसे कोक्सी कहने लगे। 1580 के आसपास बने पहिया इंग्लैंड में पहुंचे अठारहवीं उन्नीस सदी में, वहां इन्हें कोच कहा गया और 20वीं सदी में इस शब्द का इस्तेमाल घोड़े से चलने वाली गाड़ियों और बाद में ट्रेन के लिए भी इस्तेमाल किया जाने लगा। यानी कोच एक ऐसी चीज जो खुद चलती है। धीरे धीरे खेल के क्षेत्र में सिखाने वाले गुरुओं को कोच कहा जाने लगा। टेनिस, क्रिकेट, हर एक मामले में कोच कहा जाने लगा और इस कला को कोचिंग। इसके बाद 1980 और 90 के दशक के दौरान खेल से निकला कोचिंग शब्द शिक्षा के क्षेत्र में घुस गया। इससे पहले बाहरी सलाहकारों को सलाह देना, नियुक्त करना, प्रचलित करना था, लेकिन इसे कोचिंग नहीं कहा जाता था, इसका एक अलग उद्देश्य था। लेकिन आज कोचिंग शब्द इतना सामान्य हो गया कि इसकी ज़रूरत शिक्षा की सबसे छोटी क्लास, जिसे नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी, पहले से भी इसकी ज़रूरत बन गई है। डांस की कोचिंग हो या भाषा की, हर एक सीखने की कला को कोचिंग शब्द कहा जाने लगा। इसी के चलते देश विदेश में बड़े-बड़े कोचिंग संस्थान खुलने लगे। एक बड़ा व्यापार कोचिंग संस्थान बन गया। इन्फिनियन ग्लोबल रिसर्च रिपोर्ट 2023 में बताया गया है कि भारत में कोचिंग उद्योग का मौजूदा सालाना कारोबार करीब अट्ठावन हजार करोड़ रुपए का है, जो लगातार फल फूल रहा है। अगले पाँच सालों में ये बढ़कर लगभग एक लाख चौंतीस हजार करोड़ रुपए तक का पहुंचने का इसका अनुमान है। यहाँ तक भी ठीक था, लेकिन इस कोचिंग में इतना भयंकर कंपटीशन का दौर चला कि देश में बेलगाम Coaching Centres की मनमानी शुरू हो गई और छात्रों के बढ़ते सुसाइड मामलों ने इस ओर सबका ध्यान खींचा। इसके अलावा हाल के वर्षों में प्रौद्योगिकी के आगमन के साथ ट्यूशन में एक परिवर्तन का दौर आया।
Online tutoring platform, video conferencing tool ने ट्यूशन की पहुँच और सुविधा में क्रांति ला दी। आज अब दुनिया भर के ट्यूटर से आप जुड़ सकते हैं, अपने विकल्पों का विस्तार कर सकते हैं और भौगोलिक सीमाओं के बिना किसी भी विशेषज्ञ का मार्गदर्शन प्राप्त कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त ऑनलाइन संसाधनों और शैक्षिक प्लेटफार्मों ने स्वनिर्देशित सीखने को अधिक से सुलभ बना दिया है। यानी औपचारिक शिक्षा और ट्यूशन के बीच की रेखाओं को Coaching Centres ने धुंधला कर दिया। स्कूल, कॉलेज अब सिर्फ डिग्री देने की दुकान भर रह गए हैं। तो इस पर केंद्र सरकार की नज़र पड़ी। उसने फटाफट गाइडलाइन बनाई कि देश भर में नीट और जेईई की तैयारी कर रहे छात्रों में ज़्यादातर दसवीं बारहवीं के छात्र शामिल होते हैं, जो हाई स्कूल या इंटरमीडिएट में ही मेडिकल या इंजीनियरिंग की पढ़ाई के लिए जेईई नीट की तैयारी शुरू कर देते हैं। इसे देखते हुए जारी गाइडलाइंस में परीक्षा और सफलता के दबाव को लेकर छात्रों की परेशानी दूर करने के लिए उन्हें मनोवैज्ञानिक और मानसिक स्वास्थ्य संबंधी सहायता भी उपलब्ध कराई जाए, ऐसा गाइडलाइन में है। इसके लिए कुछ शर्तें रख दी गई है। एक तो ये कि कोई भी Coaching Centre ऐसे ट्यूटर को नहीं रखेगा जिसकी क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन से कम हो। दूसरा, Coaching Centres माता-पिता छात्रों को एडमिशन के लिए भ्रामक वादे या रैंक या अच्छे नंबर लाने की गारंटी नहीं देंगे। तीसरा, 16 साल से कम उम्र की आयु वाले छात्रों का एडमिशन नहीं करेंगे, उनका एडमिशन 12वीं की परीक्षा पास करने के बाद ही किया जाएगा। चौथा, हर कोर्स की ट्यूशन फीस फिक्स होगी, बीच में फीस नहीं बढ़ाई जाएगी, साथ ही इसकी रसीद देनी होगी। पांचवा, तय समय से पहले कोर्स छोड़ने पर 10 दिन में बची फीस वापस करनी होगी। छठा, अगर स्टूडेंट हॉस्टल में रह रहा है तो हॉस्टल फीस और मेस फीस भी लौटानी होगी। कोचिंग की वेबसाइट पर कोर्स पूरा करने की अवधि बतानी होगी। हॉस्टल की सुविधा, फीस और मेस की पूरी जानकारी देनी होगी। बच्चों की मेंटल हेल्थ का ध्यान रखना होगा, साथ ही उनके ऊपर अच्छा परफॉर्म करने का प्रेशर नहीं बनाया जाएगा। यानी आदि आदि ये सब गाइडलाइंस है। इन सब के अलावा शिक्षा मंत्रालय की गाइडलाइन का पालन न करने पर पहली बार नियम का उल्लंघन करने पर पच्चीस हजार का जुर्माना लगेगा और दूसरी बार अगर उल्लंघन किया जाता है तो 1 लाख रुपए Coaching Centre को भरने होंगे। अगर Coaching Centre वाले स्टूडेंट से ज़्यादा फीस वसूलते हैं तो कोचिंग का रजिस्ट्रेशन भी रद्द किया जाएगा। जिन Coaching Centres की अलग-अलग ब्रांच है उनको हर ब्रांच के लिए अलग से रजिस्टर कराना होगा, माने हर सेंटर एक अलग Coaching Centre की तरह माना जाएगा। सरकार रजिस्ट्रेशन के लिए वेब पोर्टल बनाएगी। मंत्रालय की गाइडलाइन में यह भी कहा गया है कि Coaching Centre टेस्ट से पहले स्टूडेंट को उस टेस्ट की डिफ़िकल्टी लेवल के बारे में बताएँगे, उन्हें अन्य कैरियर ऑप्शन के बारे में भी बताया जाए, मेंटल हेल्थ को लेकर समय-समय पर वर्कशॉप का आयोजन किया जाए। अब इसमें दिलचस्प क्या है, ये तो बिल्कुल सब ठीक चीज़ है, लेकिन कुछ लोग इसमें दिक्कत बता रहे हैं कि वर्किंग पेरेंट्स के लिए बच्चों को पढ़ाने के लिए वो खास समय देना उनके लिए मुश्किल होता है।
अगर बच्चे अलग से कोई हेल्प ले रहे हैं तो उसमें गलत बात क्या है? 16 साल तय करना बच्चों को कोचिंग ना भेजने का फैसला नहीं होना चाहिए, क्योंकि हर एक बच्चा अलग होता है। इसके बारे में उसे सोचना चाहिए, इसे और आसान किया जा सकता है। ऑल india पेरेंट्स एसोसिएशन के प्रेसिडेंट अशोक अग्रवाल भी बोले, उन्होंने कहा कि सोचा तो अच्छा है मगर ये लागू होना मुश्किल है। पेरेंट्स खुद बच्चों को Coaching Centre भेजना चाहते हैं। कंपटीशन की दुनिया में डिमांड सप्लाई के गैप के बीच कई मामलों में ये मजबूरी भी है। शुरू में तो चोरी छिपे कोचिंग दी जाएगी, फिर ऑनलाइन कोचिंग शुरू हो जाएगी। मोटी फीस के साथ हर स्कूल Coaching Centres के साथ कोचिंग देने लगेगा। सरकार को जड़ें देखने की ज़रूरत है। स्कूलों में टीचर का रेशो अच्छा नहीं है, सरकारी स्कूलों में पोस्ट खाली पड़ी है। अगर स्कूलों में क्वालिटी एजुकेशन मिलेगी, बच्चों को एप्टीट्यूड के हिसाब से आगे बढ़ाया जाएगा तो दसवीं तक कोचिंग की ज़रूरत नहीं होगी। यानी दोनों ओर से अपने अपने दावे किए जा रहे हैं। सरकार का दावा अलग है और कोचिंग करा रहे माँ बाप का दावा अलग, लेकिन इनके बीच एक तीसरा भी है जो छोटे मोटे Coaching Centres पर जो घर में पढ़ा रहे हैं, जो दो चार बच्चों को पढ़ा रहे हैं, उन पे छापे मार कर अपना उल्लू सीधा कर रहे हैं।